बरसात का मौसम तो आ गया, चारों तरफ अब बारिश होने लगी है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने हैंगिंग प्लांटर में कौन-कौन से पौधे लगा सकते हैं बरसात के मौसम में। तो चैनल पर अगर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा। सामने आप देख पा रहे होंगे पोर्टुलाका एकदम अच्छे से ब्लूम हो रही है एकदम। ये देखिए सामने येलो कलर की, आप इसे हैंगिंग प्लांटर में एकदम अच्छे से लगा सकते हैं, ये एकदम अच्छे से चलेगी। छोटी सी छोटी कटिंग भी लग जाती है इसकी। और उसके बाद ये देखिए काफ़ी खूबसूरत ये ट्रायंगल हार्ट है। ट्रायंगल हार्ट बरसात में काफ़ी अच्छे से चलती है, आप इसे Hanging basket में लगा सकते हैं, एकदम अच्छे से चलेगी। उसके बाद ये देखिए काफ़ी खूबसूरत पौधा रहता है, ये हेज वाला रहता है, इसका नाम एलरेंथिमम शायद इसका नाम है। आप इसे लगा सकते हैं, इसकी लीफ काफ़ी खूबसूरत देखने में लगती है, तो आप इसे Hanging basket में लगा सकते हैं एकदम अच्छे से। और अगले नंबर पे जो पौधा है ये देखिए सामने आप देख पा रहे होंगे स्पाइडर प्लांट है। आप स्पाइडर प्लांट को लगा सकते हैं Hanging basket में, काफ़ी खूबसूरत लगता है इसके जब रनर्स नीचे की तरफ लटकते हैं, तो इसे आप ज़रूर ग्रो करिए Hanging basket में। कोई भी Hanging basket हो आपके पास, आप उसमें लगा सकते हैं। ये देखिए मेरी बोतल वाली है, अब मैं इसमें लगाया हूँ, काफ़ी अच्छे से चल रही है। उसके बाद अगले नंबर पे ये देखिए ये टर्टल वाइन है पीछे की तरफ, ये टर्टल वाइन है, आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए दूर से आप देखिए नीचे की तरफ एकदम लटकी हुई है। ये ये ट्रायंगल हार्ट है और ये टर्टल वाइन है, काफ़ी अच्छे से दोनों दोनों की ग्रोथ हो रही है, आप इसे लगा सकते हैं एकदम अच्छे से। और उसके बाद अगले नंबर पे ये देखिए काफ़ी अच्छा पौधा, ये वंडरिंग जू का है। आप वंडरिंग जू को भी लगा सकते हैं Hanging basket में, बरसात में काफ़ी अच्छे से चलता है। और उसके बाद अगले नंबर पे ये देखिए सबका फेवरेट ये मनी प्लांट है। आप मनी प्लांट को लगा सकते हैं Hanging basket में, काफ़ी अच्छे से चलेगा। ये देखिए मेरे पास है, काफ़ी अच्छे से चल रहा है Hanging basket में। ये देखिए बरसात में इसकी काफ़ी अच्छे से ग्रोथ होती है, आप इसे लगा सकते हैं Hanging basket में। और अगले नंबर पे ये देखिए पर्पल हार्ट का है। पर्पल हार्ट आप लगा सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत देखने में लगती है इसकी लीफ। आप इसे ग्रो कर लीजिएगा ज़रूर अपने गार्डन में। और उसके बाद अगले नंबर पे जो पौधा है वो मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए बरसात में सबसे ज़्यादा खूबसूरत इसके फ्लावर लगते हैं, ये रेन लिली का है। अब इसमें भी देखिए छोटे-छोटे नीचे की तरफ इसमें फ्लावर के कलियां बन गई हैं, तो ये भी ब्लूम होगा। इसे भी आप लगा सकते हैं Hanging basket में, काफ़ी अच्छे से चलेगा, एकदम अच्छे से आप इसे लगा सकते हैं। और इसके बाद अगले नंबर पे Hanging basket में आप लगा सकते हैं जेड प्लांट को। जेड प्लांट आप देख ही पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे से चल रहा है, आप इसे लगा सकते हैं Hanging basket में, ये भी खूब अच्छे से चलेगा। और इसके बाद मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए सामने आप ये देख पा रहे होंगे एस्पेरिगस, आप एस्पेरिगस को भी लगा सकते हैं Hanging basket में, ये खूब अच्छे से चलता है। Hanging basket में आप लगाएंगे और ज़्यादा केयर भी नहीं करना होगा, ये एकदम अच्छे से चलेंगे आपके पास। तो ये सारे पौधों को आप बरसात में ज़रूर लगाइए Hanging basket में। और सामने आप ये गुड़हल देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छे से मेरा ब्लूम हुआ है।